नमस्कार दोस्तो आरियाना स्टाफ सेलेक्शन कमीशन की और से एक खुशकबरी आई है एक अकबार के इंट्रिवे में बताया गया है बात करते हैं असिस्टेंट रिवेनु कलरक्ट जो 14-2019 की बरती है उसमें लिखा है कि सहायक राजसव कलरक्ट का जो प्रिणाम है वो जल्दी जारी हो गया यानकि इसके अलावा और जो कोई प्रिणाम बचा हुआ है 14-2019 का वो भी जल्दी ही जारी किये जाएंगे और फिर बात करते हैं आईटे उदे अनुदेशकों की जो आईटे इस्टरक्टर बरती बहुत सालों से पेंडिंग है तो उनकी जोईनिंग के बारे में पताया गया है इसमें कहा गया है कि अभी प्रिणाम जिन जारी हुए थे उनको जोईनिंग करवाजा इसके पिछे क्या कारण है तो उसमें बता है कि चैनित उमिद्वारों के दस्तावेज अनुभाव प्रमान पत्र पहले तो आयोग परख रहा था अब विवाग परख रहा है यनकि वो चेकिंग चल रही है इसमें समय लग रहा है फिर बायोमेट्रिक रिकोर्ड देरे में देरी हुए मगर अब विव करते नहीं हुई अभी कुछ कटेगरी की हुई है तो बाकी जो वेट कर रहे हैं उनके लिए बतायाली-धात जलदी होगी और जो कैनिंग रिजल्ट है में तो 24 category में से कहरें कि 16 category का जो result है वो number के मेज़ने में जारी कर देंगे हम यानकि इन्होंने बताया कि 2.2 wr पधों परिणाम के जारी हाँ अब लगबग 24 category मे जारपद राते हैं जिनका 16 category है उनको इसी महीने निप्टा देंग और बाकी 88 काटेगरी जो उसमें टाइम लग सकता है तो आईटे अनुदेशक और 14-2019 में जो असिस्टेंट रिवेन नुकल रखे उसके लिए ये बड़ी खुसकबरी थी कि अगर टाइमली ये काम कर दें तो 9 में इनों में कई घरों में जो है खुसिया आने वाड़ी है ऐसी अपडेट के लिए बने रहे निजू क्लासिज के साथ धन्यवाद